juwon निराश होकर जाने लगता है तो sodam कहता है मैं अगली बार अपना बेस्ट दूंगा, अगले सैटरडे मैं प्रिपेयर्ड होकर आऊँगा। आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। sodam अपना काम कर रहा होता है। इसका मैनेजर कहता है ध्यान से चलो छोटे लड़के, तुम वो नए लड़के sodam हो ना? मैं किसी से मदद के लिए पूछने वाला था, चलो तुम मिल गए। ये आदमी मैनेजर है, उसका नाम है योन। योन कहते हैं तुम यहाँ क्या कर रहे हो, क्या तुम कॉन्फ्रेंस रूम में नहीं जा रहे? क्या तुम्हें इस मीटिंग के बारे में किसी ने बताया नहीं? दूसरा लड़का मैनेजर से कहता है पहले इसे उतारो फिर बात करेंगे। दूसरा लड़का कहता है ये हर साल होता है, ये कितना अनोइंग है। मैनेजर कहता है हाँ इस बारे में ना ही बात करें तो अच्छा है। sodam पूछता है लास्ट साल क्या हुआ था? मैनेजर कहते हैं लास्ट साल तुम्हारे अलावा इस टीम में छह मेंबर्स थे और इस साल तो ये छोटा मैनेजर इनयोंग भी नहीं है टीम में। इनयोंग उसे बैठने को कहता है। sodam सोचता है वह मुझे कैसे हायर कर सकता है, यहाँ इतने लोग हैं, क्या कंपनी के लोग मेरे प्रति इतने इग्नोरेंट हैं कि उन्हें पता भी नहीं चल रहा कि मैं उन्हें धोखा दे रहा हूँ? क्या ये मेरे लिए सही रहेगा जिन्होंने मुझसे ज़्यादा मेहनत की है? मैं श्योरली यहाँ से तो बिलोंग नहीं करता, फिर भी अगले कुछ तीन महीनों के लिए वह मेरे को-वर्कर्स हैं। तभी वहाँ juwon आता है और सारे लोग उससे बातें करने लग जाते हैं। juwon उसकी ओर देखता है। sodam को याद आता है कि अब सिर्फ बारह ही बचे हैं, मतलब सिर्फ बारह सैटरडे ही बचे हैं। मीटिंग के दौरान उनका कई बार आई कांटेक्ट होता है, इसीलिए sodam अपनी आंखें ही नहीं उठा पाता। उसे लगता है जैसे कि वो जमीन में धंसा जा रहा है। juwon कहता है असिस्टेंट मैनेजर तुम मिस्टर sodam को लीड करोगे, ये तुम्हारे लिए दूसरे बॉस है अगर मैं यहाँ नहीं हूँ तो। sodam कब से उन्हीं ख्यालों में लगा हुआ होता है कि वो इस जगह को डिजर्व नहीं करता। मैनेजर sodam को काम सिखा रहा होता है। sodam कहता है कि ये सब प्रोग्राम juwon ने बनाए हैं। मैनेजर कहता है ये कुछ साल पहले बनाए गए थे, पता नहीं ये किसने बनाए हैं। मुझे पता है कि तुम इसमें इंटरेस्ट ले रहे हो, पर क्या हम पहले खाना खाने चले? वे दोनों एक डिनर पर जाते हैं। मैनेजर पूछता है क्या तुम्हारी ग्रेजुएशन हो गई? juwon कहता है हाँ। मैनेजर कहता है कि juwon ने भी सेम यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की थी। तुम ग्रेजुएट हो और मैं अभी भी जूनियर हूँ, लेकिन फिर भी अफवाह चल रही है तुम्हारे बारे में, पर वो सही नहीं है, है ना? juwon कहते हैं हाँ वो गलत है। मैं कहना ये चाहता हूँ कि ऑल्दो juwon ने तुम्हें चूज किया है, लेकिन सभी लोग तुम्हारे बारे में बातें बना रहे हैं, उनकी नज़रें तुम पर ही हैं। sodam कहता है तुम्हारे कंसर्न के लिए थैंक्स, मैं ध्यान रखूंगा। मैनेजर कहता है डोंट मेंशन इट।
अब मैं चलता हूँ यहाँ से। juwon सोचता है ये बूढ़ा आदमी कितने सवाल पूछता है। सदाम कहते हैं हाँ मैं मैनेजर के साथ बाहर डिनर करने गया था। लोग बाहर खड़े खड़े बातें बना रहे होते हैं और juwon सोचता है मैंने इस रूम को खुला ही छोड़ देना चाहिए था। juwon उसे लास्ट ईयर के कुछ प्रोडक्ट्स देता है और उसे अपना आईडी कार्ड देते हुए कहता है कि मैंने तुम्हें अब अपने लिए तीन महीने के लिए हायर कर लिया है। हमारी कंपनी तुम्हारी पिछली वाली कंपनी से जुड़ी हुई है, लेकिन फिर भी मुझे डर है कि तुम चीज़ें सही से करो। अब हमें जाकर कंसल्टिंग टीम से हेलो करना चाहिए। सदाम अपने ही ख्यालों में खोया हुआ होता है कि मैनेजर वहाँ आकर कहता है तुम ज़्यादा मत सोचो, अगर तुम सोच रहे हो कि मैं तुम्हारे लिए फेवर कर रहा हूँ तो तुम शायद अभी तक समझे नहीं हो। ये बात तुम्हारे इस पेची में जाती क्यों नहीं है? शायद मुझे तुम्हारी इस खोपड़ी के अंदर तक जाना होगा तुम्हें समझाने के लिए। सदाम को याद आता है कि उस दिन उसने कहा था कि क्या मैं अपने हाथ का यूज़ करूं। अगली सैटरडे को सदाम उससे मिलने फिर से जाता है। सदाम juwon को प्लीज़ करता है। juwon कहता है तुमने प्रॉमिस किया था कि तुम प्रिपेयर्ड होके आओगे, क्या मैं तुम्हें गाइड करूं? तुम्हारी वजह से मेरा काम और भी बढ़ गया है। तुम ऐसे क्यों बिहेव कर रहे हो जैसे कि मैंने तुम्हें किडनैप और फोर्स किया है? सदाम को याद आता है उसकी कोवर्कर ने पूछा था कि तुम्हें juwon के साथ काम करके कैसा लगता है। सदाम ने कहा था ठीक ही लगता है। क्या सबको ऐसा नहीं लगता? लेडी कहती है आर यू सीरियस? वो बंदा कितना ओवर टाइम करता है, क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता? सदाम कहते हैं मैं स्लो हूँ इसलिए कैप्टन ने कभी ध्यान नहीं दिया। लेडी कहती है मैं ऐसे बंदे के साथ काम नहीं करना चाहती जो एक अच्छा बॉस नहीं है। वह बहुत ज़्यादा काम करवाता है और हर चीज़ों को सही करता रहता है। कई लोग हैं जिन्होंने इस कंपनी में काम किया पर छोड़कर चले गए उसके बिहेवियर के कारण। क्या तुम भी कॉफ़ी पीना पसंद करोगे? मैं यहाँ से चलती हूँ, मुझे अपनी रिपोर्ट फिनिश करनी है। प्रेजेंट टाइम में juwon वॉशरूम से बाहर आता है और कहता है आई एम सॉरी, मैं सिचुएशन को लेकर फुली अवेयर हूँ और चाइल्डिश बनने के लिए मैं तुमसे माफ़ी मांगता हूँ। juwon कहते हैं ओह तो तुम इतनी देर चाइल्डिश बन रही थी, वैसे तुमने मेरी उम्मीद से काफ़ी बेहतर किया, क्या ये तुम्हारे लिए फर्स्ट टाइम था? अगर तुमने आराम कर लिया हो तो क्या हम फिर से शुरुआत करें? तुम शायद ही किसी के साथ फिजिकल हुई होगी, पर अब से तुम्हें मेरे मेथड्स यूज़ करने होंगे जो मैं तुम्हें सिखाऊंगा। अगर तुमने ऐसा करने से मना किया तो पता है ना क्या होगा। juwon उसे पुश करता है, सदाम रोने लगता है। juwon कहता है क्या तुम अपने इश्यूज को फिक्स नहीं कर सकते?
क्या तुम्हें कभी स्पेंक किया गया है? क्या ये तुम्हारे लिए पहली बार है? वैसे अगर ऐसा है तो मैं तुम्हारे लिए स्लो हो जाऊंगा और या फिर लाइट स्ट्रोक ही दूंगा। मैं तुम्हें दस बार स्मैक करने वाला हूँ, अगर तुम्हें याद नहीं रहे तो दस और बढ़ा दी जाएंगी। तुम काउंट क्यों नहीं कर रहे हो? तुम्हें काउंट करने हैं, वरना फिर से तुम्हारे स्पेंक दस और बढ़ा दिए जाएंगे। अब तुम्हें तीस स्पेंक होंगे। अपने आप को संभालो, वरना कल तुम बैठने लायक भी नहीं बचोगे। सोदाम रोने लगता है। juwon कहते हैं, इसमें रोने वाली क्या बात है, अभी सिर्फ दस ही तो बच्चे हैं। लेकिन ध्यान रखना, मैं तुम्हारे साथ इजी नहीं होऊंगा इस बार। रोना बंद करो, क्या तुम्हें एक ब्रेक चाहिए? सदाम कहते हैं, हाँ मुझे एक ब्रेक चाहिए। इसके बाद वे रात को बिना कुछ किए ही कंप्लीट करते हैं। juwon कहता है, आज के लिए काफ़ी है, ये मेडिसिन लगा लेना, स्वेलिंग कम हो जाएगी और याद से इसे कल भी लगा लेना। सोदाम सोचता है कि रो न रोना बहुत मुश्किल है, क्योंकि मैं इसलिए नहीं रो रहा था कि मुझे दर्द या शेम महसूस हो रही थी, पर मुझे अपनी जगह मालूम हो रही थी। इस तरीके के एनवायरनमेंट को सहन करना कितना कठिन हो रहा है मेरे लिए। juwon कहता है, सोदान तुम यहाँ सो जाओ, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। juwon वहाँ सोदाम को बिना बाय किए हुए चला जाता है। juwon को कुछ बैग पैकिंग की आवाज़ें आती है। इसके बाद सोदाम को फीवर हो जाता है। जब सोदाम यंग था तब उसे इस तरीके से बीमारियां होती थी। अब बड़े होने पर ठीक है, कम से कम वो एक छुट्टी तो ले सकता है, लेकिन बचपन में ऐसा नहीं था। पता नहीं मैं फिर से बीमार क्यों हूँ। आज के लिए बस इतना ही, जल्द मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ।